दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका bakripalan के इस वाले चैनल पे GoatFarmingCare। दोस्तों आज के video में हम बताने जा रहे हैं कि बकरी के जो छोटे बच्चे हैं उसके अंदर पेट दर्द की जो शिकायत है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। उसके बाद हमें समझ में नहीं आता है कि उसको इलाज क्या करना है। तो आज हम विस्तार से जानकारी लेने वाले हैं पेट दर्द के बारे में कि पेट दर्द जो है छोटे बच्चों के अंदर जो आ, क्यों होता है और क्या कारण है उनके और किस तरीके से उसका इलाज होगा। देसी इलाज भी आपको इस वाले video में मिलने वाला है और आपको साथ में ही मिलने वाला है। उसके साथ जो टैबलेट वगैरह यूज होती है, जो नुस्खे यूज करते हम, जो बेसिक जानकारी दूंगा कि जो मैं खुद यूज करता हूँ वही जानकारी मैं आपको दूंगा, क्योंकि चैनल के माध्यम से दोस्तों हमने कई सारे video बनाए और उसके अंदर बताया जाता है कि आ, कौन से बीमारी के ऊपर क्या देना है और हर चीज़ की छोटी बड़ी रख रखाव हर चीज़ की हम जानकारी देने की कोशिश कर रहे हैं चैनल के माध्यम से। दोस्तों मोटिव यही है कि हर बकरी पालक को समस्या के ऊपर समाधान मिलना ज़रूरी है, तो इसीलिए हम video बनाते रहते हैं नए नए। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है ताकि भविष्य में मैं जो भी video बनाऊंगा उसकी जो नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहेंगी। तो दोस्तों जो पेट दर्द होता है वो कई कारणों से हो सकता है। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि ये पेट दर्द होता कैसे है। ये, ये होता है कि हम बकरी के जो छोटे बच्चे होते हैं उसको छोड़ देते हैं, फार्म में कहीं भी घूमते हैं बकरे तो उसको छोड़ देते हैं, तो उसके बाद जो छोटे बच्चे हैं वो मिट्टी वगैरह खा जाते हैं, तो उसके वजह से भी पेट दर्द हो सकता है। कई बार मिट्टी के साथ में लकड़ी का टुकड़ा खा जाते हैं, फिर रस्सी खा जाते हैं, उसके बाद जो है प्लास्टिक भी कई बार खा जाते हैं, क्योंकि उनको जो छोड़ा जाता है बाहर की तरफ तो वो मान लीजिए कई बार बकरी को हम चारा वगैरह डाल देते हैं तो उसके अंदर जो छोटे बच्चे होते हैं उनका जो रूमन वगैरह डेवलप नहीं हो हुआ होता है उस टाइम वो खा जाते हैं और वो बाद में डाइजेस्ट वगैरह नहीं कर पाते, उसके वजह से भी पेट दर्द होता है। और रही दूसरी बात यह है कि बच्चा ज़्यादा दूध पी लेता है, हम उसको ध्यान नहीं रखते ये कि भाई बकरा लिया जाली में से और बकरी के पास जाके छोड़ दिया। उसके बाद ये होता है कि दोस्तों वो ज़्यादा दूध पी लेता है और ज़्यादा दूध पीने के बाद जो है उसके पेट दर्द चालू हो जाता है। उस टाइम हमें पता नहीं चलता है कि इसको हुआ क्या है। बहुत कई बार तो ये हो जाता है कि उसका इतना ज़्यादा पेट दर्द कर लेता है कि वो चिल्लाने भी लग जाता है, हाथ पैर पटकना, ये सारी प्रॉब्लम होती है। लेकिन जब भी पेट दर्द होता है तब आपको समझना है कि इसको पेट दर्द है और आपको इलाज करना है, जो कि मैं आगे बताऊंगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं देसी नुस्खा, देसी नुस्खे में आप क्या दे सकते हो उसको। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ करना है ऐसी चीज़ बताऊंगा आपको जो कि आप घर पे तैयार कर सकते हो। आपको कोई मेडिकल पे जाने की ज़रूरत नहीं या फिर किसी दुकान वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं, आप खुद घर पे तैयार कर सकते हो, उसको दे सकते हो और उसका जो पेट दर्द है एकदम क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि जो चाय पीते हैं आप डेली की, जो चाय पीते हैं आपको वो चाय बनानी है। जैसे चाय बनाई आपने तो उसको चाय के अंदर जो है आपको यूज करना है एक चम्मच सरसों का तेल। उसके बाद आपको मिलाना है एक चम्मच हल्दी। उसके बाद दोस्तों उसके अंदर और एक चीज़ आपको ऐड करनी है जो कि डाइसाइक्लोमाइन की टैबलेट आती है, वो उसको वन फोर यानी एक गोली के चार टुकड़े करके आपको चौथा जो हिस्सा है वो उसके अंदर डाल देना है। अगर बकरा छोटा है तो आप उसको लगभग एक कप चाय पिला सकते हैं, या फिर उससे एक महीने का है तो उसको डोज बढ़ा के पिला सकते हो, कम ज़्यादा करके उसमें पिला सकते हो।
के बाद अगर आधी पिला सकते
दोस्तों ये था देसी नुस्खा दोस्तों। और उसके बाद जो कई तरह के टैबलेट वगैरह मिलती है मार्केट के अंदर, मेडिकल के ऊपर जाओगे आप तो कई सारी टैबलेट मेडिकल पे अवेलेबल होती है। स्पाज और एक टैबलेट आती है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक स्पास्मोनिम करके टैबलेट आती है। उसके बाद डाइसाइक्लोमाइन की कुछ टैबलेट आती है, कुछ इंजेक्शन वगैरह भी आते हैं, उससे भी पेट दर्द का इलाज आप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको देसी इलाज करना है, जो चाय का मैंने बताया है, उसमें आपको सरसों का तेल वगैरह डालना है, उसके बाद हल्दी डालना है उसके अंदर, और जो नॉर्मल चाय होती है वही उसको चीज़ों से अगर रिजल्ट नहीं मिलता है तो बाद में आपको इंजेक्शन का भी उपयोग आप कर सकते हो।
इन सारी पिलाना है।
लेकिन आपको ये जो इंजेक्शन वगैरह लगते हैं तो ये डॉक्टर की देख रेख में ही आपको करना है, या फिर आपके पहचान में जो पशु चिकित्सक होंगे तो उनके देख रेख में आपको करना है, क्योंकि आप आपको जो है रिक्स वगैरह नहीं लेना है, क्योंकि कई बार इतना ज़्यादा पेट दर्द हो जाता है कि उस पेट दर्द की वजह से जो आपका जानवर है वो मर भी सकता है। तो आपको छोटी-छोटी चीज़ों की, बेसिक चीज़ों की जानकारी आ, मैंने देने की कोशिश की है दोस्तों इस वाले वीडियो में। दोस्तों जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।